हेलो दोस्तो, वेलकम बेक टो आर चैनेल आज के इस फिरियो में हम बात काने वाल है how to reset your device यानि के इस फोन को पूरी तरह से reset कैसे करें फोन reset मानने से पहले मैं आपको बात दू कि इस फोन में चितने सारे photo, video, gmail account, important data store है मोबाल को reset करने से पहले उनसा भी data का backup ले लीजिए क्योंकि reset करने के बाद start data permanently delete हो जाएगा तो इस mobile को reset करने के लिए सबसे पहले आपको phone के settings में याना होगा phone settings open करने के बाद यहां search bar पे find करेंगे factory फिर आपके समने एक instruction आएगा इस पे click करके आप सीधा phone reset option में जा सकते हैं या तो phone settings open करने के बाद यहां about phone पे click करिए यहां पे आपको दो option दिखाई लेगा backup and restore और factory set बैक आप एंड रेश्टोर पर click करके sms, contact, call history, system app और third party apps का backup ले सकते हैं next option factory set, factory set से अब अपना device को format कर सकते हैं, factory set के अंदर आपको कुछ इस तरह के interface देखने को मिलेगा मैं आसा करता हूँ कि आप अपने phone से सभी important data backup ले लिया हैं, आप address और लेटा पर click करेंगे phone format करने से पहले lock screen का password enter करना होते हैं, इसके बाद आपसे पूछ जाएगा backup item first, अगर आपने इस phone पे कुछ backup लिया हैं, तो उस data को दूसरा किसी device में transfer कर लीजिए, नई तो start data permanently delete हो जाएगा next factory reset पर click करना है, उसके बाद आपको सोचित किया जाएगा कि आपका phone format होने जा रहा है, यह दो सेकंड का timer खतम होते ही next दबाना है, फिर आपसे दूबारा पूछ जाएगा कि आपने सभी data का backup लिया है, इसके बाद दो सेकंड का timer खतम होते ही ok कर देना है, फिर आपका device reset ह जोना सुरू हो जाएगा, जब तक आपका device पूरी तरह से reset ना हो जाए, तब तक आप इस device को चालू या बंद काने का कोशिस ना करे, device formatर में थोरा समय लग सकते हैं, तब तक आप यहां integer कीजिए, इसके बाद यह automatic boot हो जाएगा, यहां पे MIUI 13 का logo आ चुका है, आप इस device क को आपने ही सबसे setup कर सकते हैं, तो दोस्तों उमीद करते हूं कि एफ वीडियो आपके लिए बहुत धेलफूल था, इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सबसे कानल ना भूले,